हेलो स्टूडेंट्स, ये Narration का फोर्थ वीडियो है और आज हम लोग इस टॉप इस वीडियो में changes of the interrogative sentences यानी कि इंटरोगेटिव Sentence में डायरेक्ट से इनडायरेक्ट लाते समय कौन कौन से रूल फॉलो करना चाहिए वो को उन सभी को हम लोग देखेंगे। तो चलते हैं, जो हम लोग का टॉपिक है चेंजेस ऑफ इंटरोगेटिव Sentences, ये हो गया, ये हम लोग का टॉपिक है। क्या क्या रूल्स है आज, तो there are total four rules जो कि हम लोग को चेंज करते समय फॉलो करना चाहिए। पहला है कि जब भी रिपोर्टिंग वर्ब यानी कि रिपोर्टिंग वर्ब यानी कि से रहता है या फिर टेल रहता है, इसको जब भी हम लोग इनडायरेक्ट में करेंगे तो किसमें चेंज हो जाएगा, आस्क या आस्क्ड में चेंज हो जाता है। ओके, या फिर इसके अलावा हम लोग एनक्वायर्ड भी लगा सकते हैं, एनक्वायर या फिर एनक्वायर्ड। ओके, ये रहा। अगर हम एग्जाम्पल देखें तो एक ठो तो आइडिया क्लियर हो जाएगा। I said to him do you like it, ये एक Sentence है जो कि directspeech में है। इसको हम लोग इनडायरेक्ट में कैसे चेंज करेंगे, कैसे इसका चेंज जो है इनडायरेक्ट में होगा। वैसे यहाँ पे क्वेश्चन मार्क होगा क्योंकि do you like it, मैंने उनसे कहा कि क्या तुम पसंद करते हो, तो फिर चेंज हो जाएगा इसका I asked him if he liked it. ये एक चेंज है। यहाँ पे क्या हुआ है, सेट टू के जगह पे हम लोग आस्क लिख दिए हैं, कॉमा हटाकर हम लोग इफ लिख दिए हैं, और इसका जो रूल है इफ वाला वो रूल हम अभी हम बता दे रहे हैं बस। तो इन्वर्टेड कॉमा को हटाकर क्या करना है, इन्वर्टेड कॉमा को इसको क्या करना है, रिमूव करके हम लोग को इफ लगाना है या फिर वेदर लगाना है, जैसा सूटेबल रहेगा कि जिस Sentence के साथ वैसा हम लोग पुट कर देंगे, या तो इफ या तो वेदर। अब रूल नंबर थ्री के हम लोग का वन हो गया, टू हो गया और थ्री क्या है रूल में कि रिपोर्टेड स्पीच का आरंभ अगर W H word, reported speech अगर डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्टिंग हो, डब्ल्यू एच वर्ड यानी कि जैसे कि who, what, when, how, whom etcetera और बहुत सारे हैं, तो ये सब कुछ डब्ल्यू एच वर्ड है। अगर रिपोर्टिंग स्पीच जो है डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट हो रहा हो तो indirectspeech में डब्ल्यू एच का डब्ल्यू एच वर्ड जो रहता है वो नो चेंज, उसमें कोई किसी भी तरह का हम लोग चेंज ना कर दें, कोई भी चेंज नहीं होगा। जैसे कि एग्जाम्पल टू देख लेते हैं एक ठो, She सी रही, I told him why are you sad. Okay, ये एक Sentence है, ठीक है, डायरेक्ट में क्वेश्चन में है, इंटरोगेटिव है, इंटरोगेटिव यानी कि क्वेश्चन होता है, तो इसका कैसे चेंज में होगा, चेंज करेंगे, I asked him why he was sad, ठीक है। यहाँ पे डब्ल्यू एच वर्ड जो था वाई, उसके जगह पे हम लोग वाई ही बैठा है, ना कि कुछ चेंज कर दिया, चेंज बिल्कुल भी नहीं होगा। देखो यहाँ पे लिख दिया मैंने चेंज, नो चेंज, ओके। और हिम के बाद कॉमा हटाने के बाद यहाँ पे इफ या वेदर लग रहा था, लेकिन जब भी डब्ल्यू एच वर्ड का बारी आएगा तो उसमें हम लोग इफ या वेदर बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे, और टोल्ड के जगह पे अस और वाई का वाई रह गया, और पूरा Sentence फिर चेंज करके indirectspeech में चेंज। इंटरोगेटिव Sentence हम लोग डू से बना सकते हैं, वाई से बना सकते हैं, आर यानी कि इज आर एम के कैटेगरी जो रहता है उससे भी बना सकते हैं, वाज से भी बन सकता है क्योंकि ऑक्सिलरी है, तो ऑक्सिलरी और डब्ल्यू एच वर्ड इन सबसे हम लोग का जो है इंटरोगेटिव Sentence बन सकता है। तो इन दोनों से मैंने अभी दिखा दिया है, तो आर का भी बारी है। तो एग्जाम्पल नंबर थ्री है ना, थ्री को देखते हैं। She told me are you hungry, this is a question जिसको हम लोग को इंटरोगेटिव है, इसको हम लोग को इनडायरेक्ट में चेंज करना है। इसका चेंज क्या हो जाएगा, she asked me if I was hungry, ये हो गया हम लोग का चेंज, ठीक है। रूल नंबर फोर क्या बोल रहा है यहाँ पर कि शॉर्ट आंसर, कोई भी क्वेश्चन जिसका आंसर जो है शॉर्ट होता है, यानी कि वो कौन सा कैटेगरी रहता है, यस, वो यस या नो वाला कैटेगरी, उसका एक एग्जांपल हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। I said to him do you like milk, ये हम लोग का Sentence है। इसको क्या करना है, चेंज करना है। क्या चेंज हो जाएगा, I asked him whether he liked milk. Okay, ये हो गया हम लोग का चेंज एकदम इजीली। वेदर या इफ लगाना था, कॉमा हटा कर लगा दिए हैं, सेड टू के जगह पे एक्स लगाना है, ये हो गया, और क्वेश्चन मार्क के जगह पे हम लोग को फुल स्टॉप बैठा था, ये भी हो गया। तो ये जो है इनडायरेक्ट में चेंज हो गया। अगर हम इसका आंसर दे कि I said to him do you like milk, तो इसका आंसर किसमें आएगा, वो बोलेगा यानी कि ही सेड यस, या तो वो यस बोलेगा, इतना में ही खत्म हो जाएगा Sentence, ठीक है, इतना में ही खत्म। और he said no, ठीक है, ये हो गया, ये हो गया आंसर और ये रहा था हम लोग का क्वेश्चन। तो जब हम लोग क्वेश्चन का चेंज कर दिए हैं इनडायरेक्ट में, तो हम लोग आंसर का भी चेंज कर देते हैं। क्या चेंज हो जाएगा आंसर का? ही रिप्लाइड, रिप्लाई कर रहा है ना, क्वेश्चन पूछे तो वो रिप्लाई किया दैट ही डिड, ठीक है, ये रहा। और अगर हम इसका चेंज करने चले तो ही सेड नो, तो इसका क्या हो जाएगा change? He replied that he didn't, हो गया। ये रहा हम लोग का चेंज, जो कि आंसर अगर बोले तो डिड और आंसर अगर ना बोले तो डिडंट। यहाँ पे सेड है इसलिए हम लोग यहाँ पे पास्ट लगाए, ना कि डू लगाए हैं। डू जो है प्रेजेंट फॉर्म में, यहाँ पे पास्ट रहता है तो इसका वर्ब में भी पास्ट हो जाता है, राइट। तो यहाँ पे डिड, यहाँ पे भी डिड लग गया, डिडंट, डिड नॉट, नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग एक तो नया चीज़ सीखे कि जब भी हम लोग किसी क्वेश्चन का आंसर दे तो वहाँ पे रिप्लाइड का यूज़ करें, ना कि आस्क्ड या फिर टोल्ड या फिर सेड का यूज़ करें। यहाँ पे हम लोग रिप्लाई का माने यूज़ करें, क्योंकि हम लोग आंसर कर रहे हैं, रिप्लाई कर रहे हैं। अच्छा, अब जो है आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं। क्या indirectspeech का स्ट्रक्चर कैसा होता है, ठीक है। indirectspeech में इंटेरोगेटिव का स्ट्रक्चर है ना, इंटेरोगेटिव Sentence का स्ट्रक्चर ये हम लोग को आज देखना है। ओके, स्ट्रक्चर देख लेने से आइडिया क्लियर रहता है कि नहीं नहीं ये इस तरह से इस तरह से होना चाहिए, पहले सब्जेक्ट वर्ब इस तरह से, ये तरह का आइडिया आ जाता है और कुछ नहीं। तो इसका एक वर्ड ऑर्डर है, वर्ड ऑर्डर देख लीजिए आप लोग। सबसे पहले क्या रहेगा, सब्जेक्ट, फिर क्या रहेगा आस्क या फिर इंक्वायर, जो भी हो, ठीक है। फिर इफ रह, रहेगा, फिर या फिर वेदर, इन दोनों में से कोई एक, और एक लास्ट में जो हम लोग का Noun क्लॉज रहता है, ठीक है। ये हो गया एक उसका स्ट्रक्चर। और जब भी हम लोग सजा रहे होंगे, मान लीजिए बड़ा वाला Sentence हो गया, तो इसी हिसाब से सजाएंगे उसको, पहले इफ वेदर Noun क्लॉज इस तरह से, ठीक है। अच्छा, ये तो रहा पहला। अब दूसरा भी देख लेते हैं, सब्जेक्ट प्लस आस्क या इंक्वायर, ठीक है, ऑफ प्लस ऑब्जेक्ट, ये हो गया, ये एक स्ट्रक्चर है। प्लस क्या रहेगा यहाँ पे, इफ या वेदर, ये रहा, और प्लस Noun क्लॉज हो गया। अच्छा, इंक्वायर्ड ऑफ प्लस ऑब्जेक्ट, इसका हम लोग एग्जाम्पल एक देखेंगे तो समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे क्यों आखिर इंक्वायर्ड ऑफ लग रहा है, क्यों आखिर इंक्वायर्ड ऑफ ही लगेगा यहाँ पे। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं एक तो एग्जाम्पल वन। सबसे पहले शी आस्क्ड इफ या वेदर लगा देंगे हम लोग, ही वाज इल, ठीक है। ये जो है पहला वाला रूल फॉलो कर रहा है, सब्जेक्ट आस्क इफ या वेदर लगेगा, कोई एक तो लगा सकते हैं, ही वाज इल यानी कि Noun क्लॉज है। एग्जाम्पल टू है कुछ इस तरह, she inquired सी इंक्वायर्ड इफ, यहाँ पे भी इफ या वेदर और ही वाज इल। क्या चेंज था, हम पहले में आस्क लगा दिए थे, यहाँ पे इंक्वायर लगा दिए हैं। तो आस्क या इंक्वायर कोई एक ठो लगाना है बस, और मतलब आस्क है जो छोटा मोटा क्वेश्चन अगर पूछे तो, और इंक्वायर रहता है जो बहुत इंपॉर्टेंटली, जैसे कि इन्वेस्टिगेशन टाइप का क्वेश्चन समझ में आया उस, उसको पढ़ के तब हम लोग इंक्वायर लगा देंगे। अब है सी आस्क्ड हिम, ठीक है, यहाँ पे क्या है, ये रहा सब्जेक्ट हम लोग का, ये रहा जो आस्क्ड है ये तो बैठेगा ही, और इसके साथ क्या था, एक ठो ऑब्जेक्ट था, ठीक है, तो ये वो वाला रूल फॉलो कर रहा है। फिर इफ या वेदर कोई एक ठो लगा देंगे हम लोग, और ही वाज इल, ये जो है Noun क्लॉज है, समझ में ही आ रहा है। ये जो है ये आ गया एग्जाम्पल टू की तरह, एकदम एग्जाम्पल टू का एग्जाम्पल मैंने दिया है, जो हम लोग रूल टू बताया है उसका एग्जाम्पल एग्जाम्पल थ्री। अब फोर को देख लेते हैं। सी इंक्वायर्ड ऑफ हिम, अभी अभी देखा है ना हम लोग, टू रूल्स मैंने वर्ड ऑर्डर में बताए थे, तो ये दूसरा वाला रूल को एकदम एकदम फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। तो इफ या वेदर और ही वाज इल, ठीक है, ये अभी तक हम लोग directspeech से indirectspeech में किसी भी इंटरोगेटिव Sentence को कैसे चेंज करेंगे ये देख रहे थे, राइट। अब क्या देखेंगे, changes of imperative Sentence. Sentence तो टोटल फाइव टाइप का होता है ना, और उसमें जो है इम्पेरेटिव Sentence भी आता है। वो Sentence क्या, वो सेंटेंसेस जो क्या इंडिकेट करता है, ऑर्डर, रिक्वेस्ट या फिर एडवाइस इंडिकेट करता हूँ, सभी Sentence को इम्पेरेटिव Sentence कहते हैं। अगर आप लोगों को इम्पेरेटिव Sentence के बारे में बहुत डिटेल से जानना है तो डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक दे दिया है, आप लोग वहाँ पे जाके Sentence का आ, वीडियो जो है देख सकते हैं। तो इसमें कुछ रूल्स हैं। क्या है रूल्स? पहला रूल है कि रिपोर्टिंग वर्ब को वाक्य के अनुसार, यानी कि वाक्य का जो भी मीनिंग रहेगा उस अनुसार आस्क, टेल या रिक्वेस्ट या एडवाइस या सजेशन बढ़ा देंगे। क्या क्या लगेगा? आस्क, टेल, रिक्वेस्ट, एडवाइस और सजेस्ट। ये सब क्या है? ये सब हम लोग का रिपोर्टिंग वर्ब है। ओके, ये सब है रिपोर्टिंग वर्ब आदि उपयुक्त वर्ब में बदल दिया जाता है। तो एक एग्जांपल देख लेते हैं इसका। I said to my students speak the truth, ये हम लोग का Sentence है, ओके। और स्पीक द ट्रुथ ये समझ में ही आ रहा है कि एक इम्पेरेटिव Sentence है। और ये भी है एक तो बात कि इम्पेरेटिव Sentence जो भी रहता है ना, अधिकतर बार वो ज़्यादातर जो है वर्ब से स्टार्ट होता है। तो वर्ब और ये रहा हम लोग का object. Speak the truth, I said to my teacher, तो मैं टीचर, अ, मैंने अपने स्टूडेंट से कहा कि सच बोलिए। तो आई एडवाइज्ड, मैंने एडवाइस किया अपने स्टूडेंट्स को, ठीक है, टू स्पीक द ट्रुथ, ठीक है। तो ये तो था पहला रूल। दूसरा रूल में क्या बोल रहा है कि इन्वर्टेड कॉमा का हटा दो, इन्वर्टेड कॉमा को हटाओ, इन्वर्टेड कॉमा को हटाना है और क्या लगाना है इसके जगह पे, इसके जगह पे हम लोग टू लगा देंगे। तो देखिए यहाँ पे टू लग गया है, ओके, एडवाइज्ड हो गया, क्योंकि Sentence पहले ही बोल दिया था कि Sentence का जैसा अर्थ रहेगा, जैसा मीनिंग रहेगा, उस हिसाब से हम लोग यहाँ पे एडवाइस, सजेशन, रिक्वेस्ट या टेल बढ़ाएंगे। तो हो गया I advise my student to speak the truth. तो हम लोग प-, पीछे जो है एक तो एग्जाम्पल देख लेते हैं एडवाइस का, अब देख लेते हैं एक तो रिक्वेस्ट का example. He said to her please take your seat, ठीक है, ये एक Sentence हो गया। इसको क्या करना हम लोग को चेंज करना है। तो प्लीज देख के ही समझ में आ रहा है कि रिक्वेस्ट किया जा रहा है, भाई Sentence पढ़ के ही समझ में आ गया कि ये रिक्वेस्ट किया जा रहा है। तो यहाँ पे एज यूजुअल रिक्वेस्टेड ही लगना चाहिए, हर टू कॉमा हटा का टू लगेगा, टेक हर सीट, ओके। यहाँ पे क्या हुआ, प्लीज को हम लोग लिखे ही नहीं, बल्कि प्लीज को समझ लिए कि हाँ रिक्वेस्ट किया जा रहा है और इसको देखकर ही हम लोग रिक्वेस्टेड बढ़ा दिए। डायरेक्ट वर्ब और उसके बाद जो, अ, नेक्स्ट में जो कॉम्प्लीमेंट बचता है या ऑब्जेक्ट बचता है उसको लिख दिए हैं। अब आ जाते हैं हम लोग रूल नंबर थ्री की ओर। कहीं कहीं पे प्लीज या काइंडली रहता है, राइट। अभी देख लिए थे एक Sentence में प्लीज और काइंडली से कोई कोई Sentence जो है स्टार्ट होता है, तो इन दोनों का मीनिंग सेम है, वो है रिक्वेस्ट करना, ठीक है। यहाँ पर हम लोग, अ, जो रिपोर्टिंग वर्ब रहेगा उसमें जो है रिक्वेस्ट का यूज करेंगे। जैसे कि एग्जांपल और एक है, she said to me kindly give me some money. उसने मुझे कहा कि कृपया करके मुझे कुछ मनी दे दीजिए, पैसा दे दीजिए, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, she requested, requested me to give her some money, okay. ये हो गया चेंज। यहाँ पे भी काइंडली जो वर्ड था वो नहीं लगाए हम लोग, जब इनडायरेक्ट में चेंज करा तो उस समय काइंडली को पूरा रिमूव कर दिया, उसको नहीं यूज़ किए। कहाँ से स्टार्ट किया, गिव से, कॉमा हटा कर टू दे दिया, काइंडली है, समझ में आ गया कि ये जो रिक्वेस्ट कर रहा है तो हम लोग यहाँ पे रिक्वेस्टेड बैठा दिए हैं। रूल नंबर फोर में आते हैं, अगर रिपोर्टेड स्पीच जो है लेट से, अधिकतर बार देखते हैं ना कि लेट से स्टार्ट हो रहा होता है, तो वहाँ पे क्या क्या लगेगा, वहाँ पे प्रपोजल, जो, अ, रिपोर्टिंग वर्ब है वहाँ पे प्रपोजल लिखेंगे, अ, या फिर सजेशन, ठीक है। यानी कि रिपोर्टिंग स्पीच से प्रपोजल या सजेशन का समझ में आए तो उसी हिसाब से हम लोग बैठाएंगे। क्या क्या बैठाएंगे देख लेते हैं, एग्जाम्पल देखने से ही आइडिया क्लियर हो जाएगा। Rohit said to his friend let us have a picnic on Monday. ये हम लोग का Sentence है। इसको कैसे चेंज करेंगे? Rohit suggested, suggested to his friend that they should, they should have a picnic on Monday. Okay, Monday capital होगा। रूल क्या था हम लोग का 4 नंबर, कि कोई Sentence है जो लेट से शुरू होता है और ये, अ, रिपोर्टेड स्पीच को पढ़ के ऐसा पता चलता है कि प्रपोजल है या सजेशन है, तो हम लोग रिपोर्टिंग वर्ब में जो है सजेस्टेड या प्रपोज्ड को बढ़ा देंगे। यहाँ पर प्रपोज्ड या सजेस्टेड बढ़ाएँगे, ठीक है। और इतना देर से हम लोग इंपेरेटिव Sentence में टू, टू का यूज कर रहे थे, ठीक है, बट यहाँ पे लिंकर के रूप में दैट का यूज होगा, ठीक है। जब भी लेट से कोई Sentence स्टार्ट होता है तो वहाँ पे क्या होता है, जो लिंकर रहता है यानी कि जो दोनों को जोड़ता है वहाँ पे दैट होगा। और लेट को रिमूव करेंगे, क्या करेंगे, लेट को रिमूव करेंगे और उसके जगह पे क्या बैठा देंगे हम लोग, शुड बैठा देंगे, ठीक है, ये रूल रहेगा। और एक बात जो बोले हम तो बोल ही दिए हैं, फिर भी मैं लिख देती हूँ यहाँ पे, रिपोर्टिंग वर्ब जो है क्या रहेगा, या तो प्रपोज रहेगा या फिर सजेस्ट रहेगा, जब भी लेट वाला स्टार्ट हो, लेट से कोई भी Sentence स्टार्ट हो तब। तो हम लोग यहाँ पे एज यूजुअल किए हैं, दैट हो गया लिंकर, सजेस्टेड हो गया क्योंकि Sentence से सजेस्ट का पता चल रहा है, ठीक है। दे शुड, यहाँ पे शुड मैंने लगा दिया क्योंकि लेट है, लेट को यूज ही नहीं करना है इनडायरेक्ट में, लेट को हटाओ शुड को लगाओ, ठीक है। यहाँ पे दे क्यों लगा है, क्योंकि अस मतलब वी होता है, तो अगर हम, हम लोग को बोल रहे हैं, दे को बोल रहे हैं, तो यहाँ पे दे लगेगा, ठीक है। They should have a picnic on Monday. Rule number 5 देख लेते हैं। यदि किसी, अ, लेट से Sentence स्टार्ट है, ठीक है, कोई Sentence लेट से स्टार्ट है, लेकिन इससे जो है सजेशन और प्रपोजल, ठीक है, इन दोनों का, अ, मतलब एक्सप्रेस ना हो, ये सजेशन या प्रपोजल कोई ना हो, लेकिन लेट से Sentence स्टार्ट है, ठीक है, ये दोनों नहीं हो, ठीक है, तो उस समय क्या करेंगे हम लोग, लेट के बदले उस समय हटाकर माइट कर देंगे। उस समय क्या कर रहे थे, इससे पहले वाले में लेट के बदले शुड कर दे रहे थे, यहाँ पे हम लोग लेट के बदले माइट कर देंगे। एग्जाम्पल देख लेते हैं। She said let me come in. इस Sentence को पढ़ के, अ, कुछ समझ में आ रहा है कि सजेशन दे रहा है, प्रपोजल दे रहा है? नहीं, बल्कि उसने कहा कि मुझे अंदर आने दीजिए, तो इसका क्या चेंज हो जाएगा, शी रिक्वेस्टेड, हाँ रिक्वेस्ट तो लग रहा है यहाँ पे, let me come in, please मुझे अंदर आने दीजिए, इस तरह का। तो she requested that she might came in. Okay, यहाँ पे माइट लग गया, यहाँ पे दैट लग गया और यहाँ पे रिक्वेस्टेड लग गया। अगर हम लोग यहाँ पे रिक्वेस्ट ना लगाए तो क्या लगा सकते हैं, टेल लगा सकते हैं, क्योंकि एडवाइस तो लगेगा नहीं, सजेस्ट तो लगेगा नहीं और आस्क तो लगेगा नहीं। तो टेल या रिक्वेस्ट, तो रिक्वेस्ट से ज़्यादा सूटेबल है क्योंकि Sentence पर ही समझ में आ रहा है लेट मी कम इन, मुझे अंदर आने दीजिए, तो रिक्वेस्ट ही लिए कर रहे हैं ना, मुझे अंदर आने दीजिए। और यहाँ पे माइट लग गया क्योंकि सिंस यहाँ पे ये लेट है लेकिन इस Sentence से सजेशन या प्रपोजल का पता नहीं चल रहा है, तो इसीलिए यहाँ पे she might. अगर सजेशन प्रपोजल रहता तो she should लगता। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। indirectspeech में, indirectspeech जो रहता है उसमें जो इम्पेरेटिव Sentence है उसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा देख लेते हैं ना। स्ट्रक्चर देखने से जब भी हम लोग, अ, बना रहे होते हैं कोई भी, अ, Sentence डायरेक्ट से इनडायरेक्ट तो अच्छा रहता है इसका स्ट्रक्चर। ओके, वर्ड ऑर्डर है एक, वर्ड ऑर्डर, वर्ड ऑर्डर तो रहेगा ही क्योंकि कुछ चेंज कर रहे हैं ना हम लोग यहाँ पे। क्या है वर्ड ऑर्डर, सब्जेक्ट, एक मिनट रेट से उतना अच्छा समझ में नहीं आता होगा। सब्जेक्ट प्लस आस्क या ऑर्डर या रिक्वेस्ट या, अ, प्लस में हो गया हम लोग का ऑब्जेक्ट, प्लस में इन्फिनेटिव। इन्फिनेटिव हम बता दिए हैं और, अ, मैंने एक वीडियो में बता दिया इन्फिनेटिव इससे पहले, और अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो वहाँ पे जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे। अच्छा, तो इन्फिनेटिव और टू वर्ब, ये हो गया स्ट्रक्चर जब भी indirectspeech में रहेगा कोई भी इंपेरेटिव Sentence तब। जैसे कि एग्जांपल देख लेते हैं एक ठो, she asked me to bring a table, ठीक है, सी हो गया ऑब्जेक्ट, आस्क हो गया जो ये, ये इन सब में से कोई एक रिपोर्टिंग वर्ब लगेगा, मी हो गया ऑब्जेक्ट, इन्फिनेटिव जो टू वर्ब है, इन्फिनेटिव मतलब यानी कि वो वर्ब जिसके आगे हमेशा टू लगता है, ठीक है, तो उन्हीं सभी, अ, जो सेंटेंसेस रहता है या जो वर्ब रहता है उसको हम लोग इन्फिनेटिव कहते हैं। टू प्लस वर्ब यानी कि इन्फिनेटिव। तो मीनिंग समझ में आ गई, आ ही गया। डिस्क्रिप्शन में देखना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप लोग इन्फिनेटिव को डिस्क्रिप्शन में, अ, एकदम विस्तार से देख लीजिएगा। तो ये हुआ। एग्जाम्पल नंबर 2 देख लेते हैं। He asked me to call a coolie, उसने मुझे कहा कि एक कुली को बुलाओ। तो यहाँ पे भी टू कॉल यानी कि इन्फिनेटिव टू वर्ब को इंडिकेट कर रहा है। ये रहा ऑब्जेक्ट, ये रहा हम लोग का रिपोर्टिंग वर्ब और ये रहा हम लोग का सब्जेक्ट। सी रिक्वेस्टेड She requested him to take his seat. इसमें भी सेम प्रोसेस है, ये भी पहला वाला रूल जो है ये वाला रूल फॉलो कर रहा है एकदम इजीली। ये रूल, अ, वर्ड ऑर्डर फॉलो करने से हम लोग का जो है क्वेश्चन में सजाने वक्त जो स्ट्रक्चर है उस समय हम लोग का मिस्टेक बहुत कम होगी, ये अधिकतर में जो है काम आता है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को, अ, मेरे Narration का जो है कंटेंट पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए और डेली नए अपडेट्स पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.